नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि bank Nifty कल 3 मार्च के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया, आज मार्केट के अंदर कैसा दिन रहा। सो दोस्तों, पहले तो मार्केट ने हमें एक गैप डाउन ओपनिंग दी और इमीडिएटली मार्केट अपना पूरा गैप फिल करने के लिए ऊपर की तरफ गई और मार्केट ने अपने दिन का हाई तकरीबन 40,760 लेवल्स पर मार्केट ने लगा दिया। इसके बाद दोस्तों इसी लेवल से मार्केट में रिजेक्शन मिलती है और रिजेक्शन मिलने के बाद पहले ही 15-20 मिनट में मार्केट नीचे की तरफ 40,580 इस लेवल पर आकर अपने दिन का लो यहां पर बना देती है। धीरे धीरे करते करते दोस्तों मार्केट ऊपर पुल बैक लेती है और वापस से 40,700 लेवल्स के आसपास निकलती है। इसी लेवल से फिर मार्केट को रिजेक्शन मिलती है और मार्केट वापस इसी लेवल पर टुवर्ड 40,580 दोबारा आ जाती है। तकरीबन बारह साढ़े बारह बजे तक मार्केट ने अपने आप को इसी एक टाइट जोन के अंदर बिठा के रखा। तकरीबन एक बजे दोस्तों मार्केट ने इस जोन का हमें ब्रेकडाउन दिया और ब्रेकडाउन देते ही हमें फिर एक अच्छे पॉइंट्स नीचे की तरफ देखने को मिल गए। ये एक अच्छा फॉल था जो हमने कैप्चर भी किया और उसके बाद मार्केट ने दिन के लो पर अपनी 40,300 पर एक सपोर्ट लेने की कोशिश की और क्लोजिंग यहाँ पर bank Nifty में मिली है तकरीबन 40,389 लेवल्स के आसपास। अब बात करते हैं कल मार्केट कहाँ पे ओपन हो सकती है, क्या लेवल्स रहेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले ग्लोबल मार्केट्स को अगर हम देखें तो ग्लोबल मार्केट्स की अगर हम बात करते हैं तो ग्लोबली यहाँ पर मार्केट्स में डाउ जोन्स वीडियो बनाते समय तकरीबन 170 पॉइंट्स प्लस में है। नैस्डैक की अगर बात करें एनडीएक्स तो नैस्डैक भी यहाँ पर तकरीबन माइनस फोर्टी टू पॉइंट्स पर है। एस एन पी इंडेक्स की बात करें वो भी यहाँ पर तकरीबन फ्लैट है माइनस तीन। और अगर मैं आपको एस जी एक्स निफ्टी की बात बताऊं तो एस जी एक्स निफ्टी एक लौता इंडेक्स है with a very good gains around 90 points. तो दोस्तों ये चीज़ें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि मार्केट में कल आपको एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है bank Nifty के अंदर। आज 308 पॉइंट के बाद कल आप मार्केट में तकरीबन 250 पॉइंट तक का गैप अप, 200 से 250 पॉइंट तक का गैप अप मार्केट में आप देख सकते हो। बहुत दिनों बाद मार्केट लगता है कल एक गैप अप ओपनिंग देने वाली है। अदरवाइज आपने नोटिस किया होगा काफ़ी दिनों से मार्केट आपको एक फ्लैट ही ओपनिंग देती है, बट यहाँ ये सेटअप्स देखकर, ग्लोबल मार्केट्स देखकर आपको ऐसा लग रहा है कि कल मार्केट में गैप अप होने वाला है और मार्केट आपको यहाँ पर जो क्लोज मतलब ओपनिंग देगा वो तकरीबन वापस से इसी जोन के आसपास देने वाला है जहाँ पर मार्केट ने आज रिजेक्शन ली थी, मतलब टुवर्ड्स 40,630, मतलब 40,630 के लेवल के आसपास मार्केट वापस से आपको कल इसी एरिया के आसपास आपको एक ओपनिंग दे सकता है। अब अगर मार्केट यहाँ पे ओपन होती है तो क्या लेवल, तो बहुत सिंपल है दोस्तों, आपको याद रखना है मार्केट के अंदर ये जोन, ये एक रिजेक्शन जोन है, माफ कीजिएगा, ये, ये आप देखिए, ये आपको एक रिजेक्शन जोन यहाँ पे मार्केट में नजर आएगी। आपको ये याद रखना है 40,680 अगर इस लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेन करती है तो डेफिनेटली हमें कॉल की पोजीशन में बैठना सोच सकते हैं। टारगेट्स आपके ऊपर की तरफ फिर 40,700 और माफ कीजिएगा 40,760 और 40,800 तक के अपसाइड हो सकते हैं। नीचे की तरफ, नीचे की तरफ यहाँ पे मैं जो लेवल मार्क करूँगा वो आपके तकरीबन तब होंगे जब मार्केट आपको ये वाला स्विंग तोड़कर नीचे जाने की कोशिश करेगा, मतलब 40,500 के लेवल के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करती है तो फिर हम यहाँ पर एक पुट की पोजीशन बैठना पसंद करेंगे और टारगेट्स नीचे की तरफ फिर आपके 40,400 और 40,300 तक के हो सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूं आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.